हेलो फ्रेंड्स, कंप्यूटर के आर्किटेक्चर को समझने के पहले हम ज़रा सा माइक्रो प्रोसेसर के आर्किटेक्चर को समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि हमें पता है कि ब्रेन ऑफ कंप्यूटर सिस्टम तो हमारा माइक्रो प्रोसेसर है। अगर हम माइक्रो प्रोसेसर को ठीक से नहीं समझते हैं तो फिर कंप्यूटर के आर्किटेक्चर को और उसके अरेंजमेंट को, फिजिकल अरेंजमेंट को, डिफरेंट डिवाइस को, मदरबोर्ड को, इसको समझने का कोई बहुत अंतर नहीं पड़ता है। हमको बेसिक स्ट्रक्चर पता होना चाहिए कि आखिर एक माइक्रो प्रोसेसर किस तरह से डिज़ाइन किया जाता है, उसके अंदर कौन-कौन से ब्लॉक हैं और वो क्या-क्या काम करते हैं। तो ये हमने एक बेसिक Microprocessor Architecture लिया है, eight zero eight five based architecture है, जो दुनिया का पहला कॉमर्शियल माइक्रो प्रोसेसर माना जाता है और आज भी इसका इम्पोर्टेंस है। आज भी ट्रेनिंग में तो बच्चों को हम यहीं से शुरू करते हैं माइक्रो प्रोसेसर पढ़ाना, लेकिन और भी बहुत सारे ऐसे एप्लीकेशन हैं जहां पर आज के डेट में इस eight zero eight five microprocessor की बहुत अहमियत है और हर जगह इस्तेमाल किया जाता है। तो सबसे पहले माइक्रोप्रोसेसर के बेसिक स्ट्रक्चर को हम समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर माइक्रोप्रोसेसर के अंदर, ये तो निश्चित है कि ये डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक सर्किट है, very high very large scale integrated circuit है, माइक्रो इलेक्ट्रॉनिक्स की टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है और इसलिए इसको बहुत इंटीग्रेट करके, कॉम्प्रेस करके छोटे से छोटे साइज में बनाया जाता है। लेकिन एक माइक्रो प्रोसेसर के अंदर क्या-क्या होता है, अगर हम गौर से देखें तो इस माइक्रो प्रोसेसर के अंदर सबसे पहले आप देखेंगे तो ऐसे बेसिक अगर माइक्रो प्रोसेसर की हम बात करें तो हम लोग दो तीन बातें मान के चलते हैं कि माइक्रो प्रोसेसर है तो ए एल यू होगा, उसके अंदर कंट्रोल यूनिट होगा और उसके अंदर रजिस्टर होगा। ये तीनों ही पॉइंट हम लोग पढ़ते आए हैं, इस माइक्रो प्रोसेसर में भी होगा या लेटेस्ट जितने भी माइक्रो प्रोसेसर बनाए जाएंगे सब में होगा। तो अगर हम देखें तो हमारा ए एल यू क्या है, तो ए एल यू देखिए सेंट्रल पॉइंट में अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट बना हुआ है। कंट्रोल यूनिट हमारा यहाँ टाइमिंग एंड कंट्रोल यूनिट यहाँ पे है। और तीसरा है रजिस्टर। रजिस्टर का ग्रुप ऑफ रजिस्टर यहाँ पे आप देखेंगे, ये भी रजिस्टर है, इंस्ट्रक्शन रजिस्टर है, इंस्ट्रक्शन डिकोडर है, टेम्प्रोरी रजिस्टर है, एक्यूमुलेटर भी एक रजिस्टर ही होता है। तो एक माइक्रो प्रोसेसर के अंदर देखें तो ज़्यादा से ज़्यादा हमको ये तीनों ब्लॉक मिलेंगे। रजिस्टर मिलेगा, रजिस्टर अलग-अलग नाम से हैं, हर रजिस्टर का क्या इंपॉर्टेंस है उस पर डिस्कशन अभी करेंगे। और ए एल यू और टाइमिंग एंड कंट्रोल सिग्नल, यही तीन ब्लॉक हम छोटे लेवल पर माइक्रो प्रोसेसर को अगर पढ़ने की बात करते हैं तो बच्चों को हम ये बताते हैं, लेकिन एक्चुअल में ये कैसे एसोसिएटेड होते हैं, कैसे काम करते हैं, इसको समझ के लिए हमको माइक्रोप्रोसेसर के एक एक ब्लॉक पर ध्यान रखना होगा। सबसे पहले अगर हम बात करें तो हर माइक्रो प्रोसेसर में डेटा मूवमेंट के लिए हमारे तीन तरह के बस की ज़रूरत है, जिसमें आप देख सकते हैं ये है हमारा डेटा बस, ये हमारा कंट्रोल बस है और यहाँ पे आप देखें तो एड्रेस बस है। ये एड्रेस या एड्रेस बफर जो है एक्चुअल में ये जो बाहर की ओर निकल रहा है या ये जो है ये एड्रेस बस है। मतलब तीनों ही बस हमारे सीपीयू के अंदर है। बस का मतलब है कि उस पर्टिकुलर सिग्नल को कैरी करके एक जगह से दूसरे जगह लेके जाना, मतलब एक कम्युनिकेशन लिंक एस्टेब्लिश करना। माइक्रोप्रोसेसर के अंदर भी बस होते हैं और माइक्रोप्रोसेसर के बाहर मदरबोर्ड पर भी बस बनाए जाते हैं। तो अगर इसको हम ठीक से समझने की कोशिश करें तो सबसे पहला नंबर आता है अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट, ALU। ALU कहने का मतलब अरिथमेटिक और लॉजिक। हम जानते हैं कि हमारे कंप्यूटर सिस्टम में चाहे जितना भी बड़ा हम प्रोग्राम बना लें, लेकिन फाइनली हमारी जितनी भी कंप्यूटर के अंदर इंस्ट्रक्शन है उनको दो ही ग्रुप में हम बांटते हैं, whether it is arithmetic operation और इट इज़ लॉजिकल ऑपरेशन. अगर हम अरिथमेटिक ऑपरेशन की बात करें तो अरिथमेटिक ऑपरेशन को हम डिफाइन कर सकते हैं कि the set of rules are pre defined. Arithmetic operation के सेट ऑफ रूल्स जो हैं वो पहले से डिफाइंड है, उसमें कोई बदलाव नहीं किया जा सकता, वो प्री डिफाइंड जो है वो और जैसे हैं वैसे ही रहेंगे। चाहे अरिथमेटिक ऑपरेशन में एडिशन की बात हो, सब्ट्रैक्शन की बात हो, मल्टीप्लिकेशन हो, डिवीजन हो, और भी जितने मैथमेटिकल ऑपरेशन उनको पहले से pre defined set of rule को फॉलो करते हैं। हम आप मैथमेटिकल प्रॉब्लम के सॉल्यूशन भी खोजने की कोशिश करते हैं तो प्री डिफाइंड है, उस फॉर्मूले को इम्प्लीमेंट करते हैं, हम प्रोग्राम का सॉल्यूशन ढूंढते हैं। तो हर तरह के मैथमेटिकल ऑपरेशन जो प्री डिफाइंड ऑपरेशन को परफॉर्म करता है उन्हीं को हम बोल रहे हैं यहाँ पे अरिथमेटिक ऑपरेशन। और दूसरा होता है लॉजिकल ऑपरेशन। लॉजिकल ऑपरेशन में कुछ न कुछ लॉजिकल इम्प्लीकेशन की बात होती है। लॉजिकल में कोई प्री डिफाइंड रूल नहीं है, वो कंडीशनल स्टेटमेंट है। अकॉर्डिंग टू कंडीशन हम उसमें बदलाव लाने की कोशिश करेंगे, चेंज करेंगे, ऑपरेशन या बिहेवियर को बदलेंगे। डिसीजन मेकिंग का जो कॉन्सेप्ट है वो लॉजिकल ऑपरेशन है। तो अरिथमेटिक या लॉजिकल ऑपरेशन जो कंप्यूटर के माइक्रो प्रोसेसर के अंदर परफॉर्म किया जाता है वो एक्चुअल में अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट में ही होता है, वो सेंट्रल पार्ट है और जो हर डेटा की प्रोसेसिंग में यूज किया जाएगा। एक्चुअल में डेटा की प्रोसेसिंग इसी यूनिट में होगी, अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट में ही होगी। और ये एएलयू एक्चुअल में अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट हम डिज़ाइन करते हैं जो हर तरह के अरिथमेटिक या लॉजिकल ऑपरेशन परफॉर्म करने में सक्षम है। और इसमें वही डिजिटल लॉजिक गेट का ही सहारा लिया जाता है, गेट से हम बनाते हैं। और इस अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट की कैपेसिटी जो है वो एक्चुअल में, जैसे अगर हम इस माइक्रो प्रोसेसर की बात करें तो अगर हम यहाँ पर एट एट जो ब्रैकेट में हमने लिख रखा है, मतलब ये एएलयू भी एट बिट का है। एक्चुअल में एट बिट कहने का मतलब क्या है कि एक ही समय में हम इस तरह से जरा सा यहाँ पर देख लेंगे आप, तो one zero one zero one one zero one और zero one one zero one zero zero one. इस ऑपरेशन को अगर एक ही बार में हमारे पास क्या है, ये डेटा है D zero to D seven eight bit, इस डेटा को एक ही बार में अगर हम जोड़ दें, इस ऑपरेशन को अगर एक ही बार में जोड़ने का मकसद क्या है, जैसे हम लोग सिंपल ऑपरेशन करते हैं five plus three equal to eight, एक बार में हमने कर लिया। अगर बड़ा डेटा हो तो इस तरह से तो नहीं जोड़ सकते आप, उसको क्या करते हैं, स्टेप बाय स्टेप ऐड करते हैं। तो यहाँ पर हमारे माइक्रो प्रोसेसर में अगर एट बिट कहने का मतलब है कि सिंगल क्लॉक साइकिल, इस ऑपरेशन को परफॉर्म करने में सिर्फ और सिर्फ सिंगल क्लॉक की जरूरत होगी। तो किसी भी माइक्रो प्रोसेसर का वर्ड लेंथ, अगर सिंगल क्लॉक साइकिल में जो भी ऑपरेशन परफॉर्म करता है एक सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, उसको हम बोलते हैं उसका वर्ड लेंथ। और हम जानते हैं कि माइक्रो प्रोसेसर अलग-अलग वर्ड लेंथ के बनाए जाते हैं। ये सबसे छोटा माइक्रो प्रोसेसर है तो इसके वर्ड लेंथ हमने एट बिट रखा है, मतलब ये एट बिट डेटा को एक बार में प्रोसेस करेगा, जो हमने यहाँ पे आपको दिखाया है। तो एएलयू हमारा एट बिट का है। एट बिट के एएलयू का मतलब है कि हमारे पास ये जो टेम्प्रोरी रजिस्टर है ये भी एट बिट में ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे। और एट बिट एट बिट दो जगह से डेटा हमने ट्रांसफर किया है, एक टेम्पोररी रजिस्टर से और दूसरा एक्यूमुलेटर से। एक्यूमुलेटर किसी भी माइक्रो प्रोसेसर का सबसे इंपॉर्टेंट रजिस्टर होता है। रजिस्टर तो बहुत सारे हैं, लेकिन एक ऐसे रजिस्टर की हम बात कर रहे हैं जो ईच एंड एवरी ऑपरेशन में पार्टिसिपेट करे, उसको हम बोलते हैं एक्यूमुलेटर। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रजिस्टर है। तो चाहे डेटा लेंथ हमारा टू फोर एट बिट जितना भी बिट हो, लेकिन अगर डेटा हमारा सिंगल बिट है, इवन if इम्प्लिसिटेड इंस्ट्रक्शन है, मतलब जिसमें कोई डेटा की जरूरत नहीं है, जो भी डेटा इम्प्लिसिटेड है, कोई अगर एएलयू की डेटा पर ही कोई ऑपरेशन परफॉर्म करना है तो भी वो डेटा निश्चित रूप से एक्यूमुलेटर के साथ एसोसिएटेड होगा। सबसे पहला जो डेटा आता है वो एक्यूमुलेटर में आता है। माइक्रो प्रोसेसर में जब हम प्रोग्राम की बात करते हैं तो हमारे माइक्रो प्रोसेसर में प्रोग्रामिंग का एक सीक्वेंशियल एक्सेस है। आप इस तरह से देख सकते हैं, मान लेते हैं इस तरह से हमारे पास इंस्ट्रक्शन है। सबसे पहले हमने इंस्ट्रक्शन दिया, फिर डेटा दिया, फिर मान लेते हैं डेटा दिया, फिर से इंस्ट्रक्शन दिया। ये सीक्वेंशियल एक्सेस की हम बात कर रहे हैं। अगर सीक्वेंशियल एक्सेस करना है, लीनियर प्रोग्राम की बात कर रही है या प्रोग्राम सीक्वेंशियल मैनर में एग्जीक्यूट होगा माइक्रोप्रोसेसर के अंदर, तो सबसे पहला जो स्टार्टिंग एड्रेस है जहां से हम प्रोग्राम को स्टार्ट करेंगे, ये इंस्ट्रक्शन है। इंस्ट्रक्शन इंस्ट्रक्शन रजिस्टर को जाएगा, लेकिन डेटा, फर्स्ट डेटा जो है वो सीधे सीधे एक्यूमुलेटर में आएगा, डेटा वन। तो प्रोग्राम चाहे जब भी जहां से भी आप स्टार्ट करें, जहां भी लिखें कंप्यूटर में, लेकिन पहला जो आपका डेटा पार्ट होगा वो सीधे सीधे एक्यूमुलेटर को आएगा। और एक्यूमुलेटर का वर्ड लेंथ, एएलयू का वर्ड लेंथ, टेम्प्रोरी रजिस्टर ये जो बगल में दिख, दिख रहा है, इन सब का वर्ड लेंथ एक बराबर होता है, ये ध्यान में रखेंगे। फ्लैग रजिस्टर भी समान लेंथ का होगा, मतलब accumulator, temporary register, flag register, ALU, ये सारे रजिस्टर की साइज हर माइक्रो प्रोसेसर में, चाहे एडवांस की बात करें या प्रीवियस की बात करें, तो जो भी हो, हर माइक्रो प्रोसेसर में उनका लेंथ जो है वो एक समान होगा। अगर 8 बिट का है तो 8 बिट होगा, 16 बिट का अगर हमने बनाया है तो 16 बिट होगा, 32 बिट का है तो 32 बिट होगा, अगर 128 बिट का हमने बनाया है, 64 बिट का बनाया है, हर माइक्रो प्रोसेसर का अपना वर्ड लेंथ है। तो किसी भी माइक्रो प्रोसेसर के टेक्निकल स्पेसिफिकेशन में जब आप जाएंगे तो आप देखने की कोशिश करेंगे कि इस माइक्रो प्रोसेसर जो हमारे सामने है इसका वर्ड लेंथ क्या है। तो एक्चुअल में वो वर्ड लेंथ इसी एएलयू के लेंथ की बात करता है कि कितने bit data word length specify करता है कि सिंगल क्लॉक में कितने बिट डेटा की पर ऑपरेशन परफॉर्म किया जा सकता है। और स्वाभाविक है कि जिस तरह से वर्ड लेंथ हमारा बढ़ेगा, हमारा काम करने की स्पीड बढ़ जाएगी, हमारा माइक्रोप्रोसेसर का स्पीड बढ़ जाएगा। वर्ड लेंथ सिर्फ अगर डबल कर देते हैं तो स्वाभाविक है कि 1 बाइट के जगह पर 2 बाइट प्रोसेस एक ही साथ हो जाएगा, 4 बाइट का है तो 4 बाइट प्रोसेस होगा। मतलब जैसे जैसे वर्ड लेंथ हम बढ़ाते जाएंगे उस तरह से हमारे माइक्रोप्रोसेसर की कैपेबिलिटी, प्रोसेसिंग कैपेबिलिटी बढ़ जाती है। और ये हमेशा बाइट में होता है, ये 8 के मल्टीपल में होगा। माइक्रोप्रोसेसर का word length 8 bit, 16 bit, 32 बिट, 24 बिट तो नहीं बनाया जाता है, 32 बिट, 64 बिट, 128 बिट, इस तरह से बढ़ाए जाते हैं। और फिजिकल लिमिटेशन है, एक निश्चित लिमिटेशन तक ही हम डिज़ाइन करते हैं। ऐसा हम नहीं कर सकते कि वन किलो बाइट का 1024 बिट का हम माइक्रोप्रोसेसर का एएलयू बना दें। बनाने में हमको फिजिकल साइज भी देखना है, उसको छोट कॉम्पैक्ट से कॉम्पैक्ट रखने की कोशिश करते हैं। तो आज के एडवांस माइक्रो प्रोसेसर में भी हम बात करते हैं 128 बिट है तो काफ़ी है, क्योंकि माइक्रोप्रोसेसर के स्पीड को बढ़ाने का सिर्फ एक ही क्राइटेरिया नहीं है कि वर्ड लेंथ उसका बढ़ा दे, उसे क्लॉक फ्रिक्वेंसी को भी हम आगे बढ़ाते हैं, क्लॉक फ्रिक्वेंसी बढ़ने से भी स्पीड बढ़ता है। लेकिन अभी हम माइक्रोप्रोसेसर के अगर वर्ड लेंथ की बात करें, इसका मतलब है कि सीधे तौर पर हम एएलयू की कैपेसिटी की बात कर रहे हैं कि how many bits ALU can perform in single clock cycle. ये है वर्ड लेंथ। और हर माइक्रोप्रोसेसर में वर्ड लेंथ जो जो होगा वो एएलयू, फ्लैग, टेम्पोररी या एक्यूमुलेटर का लेंथ एक बराबर होगा। ऐसा नहीं हो सकता कि एएलयू 8 बिट का है तो एक्यूमुलेटर हम 16 बिट का लगा दें, या एक्यूमुलेटर 16 बिट का रख के एएलयू 8 बिट का लगा दें, ऐसा नहीं करेंगे। ये सारे जो रजिस्टर हैं वो एक ही विड्थ के, एक ही साइज के बनाए जाएंगे। अब देखिए दो डेटा की बात है, मान लेते हैं डेटा वन है, दूसरा डेटा हमारा डेटा टू होगा यहाँ, और इस डेटा वन और डेटा टू यहाँ डी वन और अगर मान लेते हैं एडिशन करना है तो डी टू, इन दोनों को हम ऐड करेंगे और जो भी रिजल्ट होगा उसको हम टेम्प्रोरी रिजल्ट टी आर से डिफाइन कर सकते हैं। तो ये जो टेम्प्रोरी रिजल्ट हमारा होता है वो भी फाइनली यहाँ से मूव करके एक्यूमुलेटर में ही जाके रखा जाएगा। आप इस तरह से देख सकते हैं कि इसको समझना है तो बाइनरी से थोड़ा सा हम अपग्रेड करते हैं ताकि आपको समझने में दिक्कत ना हो। जगह की कमी है इसलिए हम कोशिश कर रहे हैं इसी में समझा दें। मान लेते हैं हमारे पास कोई डेटा है फाइव प्लस सेवन अगर हमने किया, तो ये डी वन और डी टू हम मान लें, तो हमारा रिजल्ट क्या होगा, ट्वेल्व होगा। ये पहला रजिस्टर हमारा एक्यूमुलेटर में था, दूसरा हमारा टेम्पोररी रजिस्टर में था जो यहाँ पे है, और फाइनली एडिशन के बाद ये डेटा जो है ये मूव करके फिर एक्यूमुलेटर में आएगा, पहले का डेटा रिप्लेस करके यहाँ पे रख दिया जाएगा। ये बेसिक कॉन्सेप्ट है। अगर उसके बाद भी कोई डेटा है तो फिर से उसको टेम्पोररी रजिस्टर के थ्रू हम लाएंगे, फिर से प्रोसेस करेंगे, और रजिस्टर फर्स्ट डेटा हो या इंटरमीडिएट रिजल्ट हो, निश्चित रूप से एक्यूमुलेटर में रखे जाते हैं। तो ये टेम्पोररी रजिस्टर, एक्यूमुलेटर, ये दो सेपरेट डेटा को सेपरेटली होल्ड करेंगे और finally according to the instruction of control and timing signal ये एएलयू के पास आएगा, ऑपरेशन परफॉर्म होगा और टेम्प्रोरी रिजल्ट फिर से एक्यूमुलेटर में ट्रांसफर कर दिया जाएगा और फिर हम नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन की बात करते हैं। ये बात तो समझ में आ गई। दूसरी बात है, हमारे पास फ्लैग का कॉन्सेप्ट है। देखिए फ्लैग क्या करता है, अगर फ्लैग की बात करें तो फ्लैग एक्चुअल में इंडिकेटर है और ये फ्लैग जो इंडिकेटर है वो एक्चुअल में हमको स्टेटस शो करता है। फ्लैग तो स्टेटस, सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन है स्टेटस का। तो अगर फ्लैग की बात करें तो यहाँ भी ये स्टेटस ही दिखाता है। स्टेटस कैसे दिखाता है जरा सा देख लीजिए कि मान लेते हैं हमने फाइव माइनस सेवन कोई ऑपरेशन परफॉर्म किया तो हमारा रिजल्ट क्या हुआ, माइनस माइनस टू। अब ये माइनस टू जो है हमारा रिजल्ट टू तो यहाँ होगा, लेकिन ये फ्लैग बताएगा this result is in negative. और कोई भी टेम्पोररी रिजल्ट जब ऑपरेशन एएलयू ऑपरेशन के बाद जनरेट होता है, एएलयू में ऑपरेशन परफॉर्म किया गया, और जब भी क्योंकि कोई भी ऑपरेशन जब हम माइक्रोप्रोसेसर के अंदर परफॉर्म करते हैं तो इस बात का ध्यान आपको रखना पड़ेगा कि सिर्फ टेम्पोररी रिजल्ट ही जनरेट नहीं होता, रिजल्ट जनरेट होने के साथ साथ और भी बहुत सारे इंफॉर्मेशन जनरेट होते हैं, जैसे कोई कैरी जनरेट हुआ है कि नहीं इन अराउंड, लास्ट बीट में कोई कैरी जनरेट हुआ है, कोई ऑक्सिलरी कैरी जनरेट हुआ है, हमारे जो रिजल्ट है उनका साइन क्या है, whether it is positive, negative और जीरो, क्या स्टेटस जीरो है तो उसकी भी बात हम करते हैं। कहीं हमारे रिजल्ट जो है वो ओवरफ्लो तो नहीं कर रहा है, अंडरफ्लो की बात होगी। तो कुछ ऐसे इंफॉर्मेशन है जिसमें पायरिटी बीट की भी बात करते हैं कि रिजल्ट में नंबर ऑफ वन हमारे पास इवन है या ऑड है, जिसको हम पायरिटी बीट से रिप्रेजेंट करते हैं। मतलब जो रिजल्ट हमारा बाइनरी में जनरेट होता है उस रिजल्ट के साथ कुछ इंफॉर्मेशन इमीडिएट हमारे पास, अगर मान लेते हैं इस रिजल्ट की बात करें तो ये तो रिजल्ट मान लेते हैं हमारा जनरेट हुआ, कुछ ऑपरेशन हमने परफॉर्म किया, एक रिजल्ट आया, लेकिन इस रिजल्ट के साथ ये क्वेश्चन तो है कि ये रिजल्ट पॉजिटिव है। यहाँ ऑड पैरिटी की हम बात कर रहे हैं। ऑड पैरिटी कहने का मतलब है कि नंबर ऑफ वन इसमें ऑड है, ताकि डेटा को जब एक जगह से दूसरे जगह हम मूव करें तो ऐसा नहीं हो कि माइक्रो प्रोसेसर के एएलयू में जो रिजल्ट बना वो एक्यूमुलेटर तक आते आते बदल जाए, या एक्यूमुलेटर से उसको रैम रोम में हमने ट्रांसफर किया, रास्ते में कहीं चेंज हो जाए, तो वो इन्फॉर्मेशन कौन देगा? रिजल्ट में किसी तरह के बदलाव का इन्फॉर्मेशन हमारा स्टेटस रजिस्टर देगा, फ्लैग रजिस्टर देगा, और ये रिजल्ट के साथ साथ मूव करेगा। मतलब रिजल्ट के स्टेटस को शो करने के लिए हमने एएलयू के जस्ट साथ में अटैच कर रखा है फ्लैग रजिस्टर, ताकि यहाँ से जनरेट होने वाले हर टेम्पोररी रिजल्ट का स्टेटस भी हमको साथ-साथ मिल जाए। और अब ये डेटा जहां भी मूव करेगा स्टेटस के साथ जाएगा, जिसको प्रोग्राम स्टेटस वर्ड ही बोला जाता है। ये जो वर्ड हमारा रिजल्ट जनरेट हुआ है, इस वर्ड लेंथ जिसको हम बोल रहे हैं, तो इस वर्ड के जनरेशन के साथ साथ उसका स्टेटस भी जनरेट होगा माइक्रोप्रोसेसर के अंदर, और माइक्रोप्रोसेसर स्टेटस के साथ मूव करेगा ताकि डेटा में कल के डेट में होने वाले किसी भी बदलाव से बचा जा सके और हमको ये इन्फॉर्मेशन मिल जाए कि हमारा डेटा प्रॉपर सही ढंग से ट्रैवल कर रहा है, कहीं कोई उसमें कोई एरर जनरेट ना हो, ताकि बाद में हमारे रिजल्ट पर कोई असर ना पड़े। तो आप समझ रहे हैं कि एक्यूमुलेटर मोस्ट इंपॉर्टेंट रजिस्टर है, टेम्पोररी रजिस्टर जो सपोर्ट करेगा एएलयू को, ALU arithmetic logic operational unit है, फ्लैग रजिस्टर इससे एसोसिएटेड है जो हमारे रिजल्ट के स्टेटस को स्टोर करता है, उसके साथ अटैच कर देता है ताकि हमारे डेटा में किसी तरह का बदलाव उसके बाद ऑपरेशन के बाद ना हो। तो ये व्यवस्था इन चारों को आप समझ गए। अब देखिए, हम प्रोग्राम जब स्टार्ट करेंगे तो ऐसा तो है नहीं कि डेटा सीधे आएगा। सबसे पहले तो इंस्ट्रक्शन आया था, तो इंस्ट्रक्शन हमारे इंस्ट्रक्शन रजिस्टर में जाता है। तो इसका मतलब है कि सबसे पहली बार जो हमारा प्रोग्राम रन करेगा तो स्टार्ट यहाँ से नहीं होगा, स्टार्ट तो यहाँ से होगा। स्टार्ट हुआ, सबसे पहला इंस्ट्रक्शन आया। निश्चित रूप से ये भी रजिस्टर है, इंस्ट्रक्शन रजिस्टर है, और इंस्ट्रक्शन रजिस्टर सबसे पहले इंस्ट्रक्शन को प्रोग्राम से लेके आएगा, क्योंकि वॉन न्यूमैन आर्किटेक्चर है, डेटा और इंस्ट्रक्शन एक साथ रखा गया। लेकिन हमें इस बात का ध्यान रखना होता है कि हमारा पहला जो मेमोरी जहां से भी प्रोग्राम हम लिखना शुरू करें हैं, सबसे फर्स्ट लोकेशन में इंस्ट्रक्शन होना चाहिए। अब इंस्ट्रक्शन यहां से हमने लिया, इंस्ट्रक्शन रजिस्टर को भेजा। इंस्ट्रक्शन रजिस्टर के पास आने के बाद हमें ये पता करना होता है कि इस इंस्ट्रक्शन का मतलब क्या है, तो उसको सबसे पहले हम डिकोड करेंगे। डिकोड करने का मतलब है इंस्ट्रक्शन में हम सबसे पहले पता करते हैं लेंथ। मतलब कोई भी इंस्ट्रक्शन के लेंथ का मतलब ये नहीं कि इंस्ट्रक्शन बहुत बड़ा है या छोटा है। इंस्ट्रक्शन तो फर्स्ट एट बिट में ही हमको मिल गया, फर्स्ट लोकेशन में इंस्ट्रक्शन मिल गया, लेकिन इंस्ट्रक्शन किस टाइप का है। अगर अरिथमेटिक ऑपरेशन है, जैसे एडिशन की बात हम करें, तो यहाँ पर डेटा क्या होगा, हमको दो डेटा डी वन और डी टू चाहिए ऑपरेशन के लिए। अगर इंक्रीमेंट है तो इंक्रीमेंट में सिंगल इंस्ट्रक्शन की ज़रूरत पड़ेगी, और यदि और भी बड़ा इंस्ट्रक्शन है, ग्रुप ऑफ मेमोरी को अगर कॉपी करना है, शिफ्ट करना है, तो उस हिसाब से एरे प्रोसेसिंग की बात है तो एरे का लेंथ क्या है, कितना बड़ा डेटा मूवमेंट की बात हम कर रहे हैं। तो यहाँ पर उतना बड़ा कॉम्प्लेक्स सिस्टम पर हम विचार नहीं करते। हम ये सोचेंगे कि जो ही हमने इंस्ट्रक्शन को डिकोड किया तो हमें पता चल गया कि हमको दो डेटा की ज़रूरत होगी। तो ये डेटा भी कहाँ है, हमारे प्रोग्राम में ही है। देखिए डेटा वन और डेटा टू, और यही डेटा पहला आएगा एक्यूमुलेटर को और दूसरा आएगा टेम्पोररी रजिस्टर को, ये आप समझ लें। और अगर हमारे पास डेटा दो है, मतलब इंस्ट्रक्शन के बाद आगे के दो लोकेशन में डेटा है, तो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन फिर यहाँ से मूव करके कहाँ जाएगा। अगर हमारा लोकेशन zero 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 one one zero और वन वन हो तो स्वाभाविक है कि यहाँ से मूव करके वन वन में जाएगा। तो ये ऑपरेशन कैसे पता चलेगा कि हमारे इंस्ट्रक्शन नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन कहाँ है, तो ये इंफॉर्मेशन देता है हमारा प्रोग्राम काउंटर। ये 16 बिट रजिस्टर है और ये 16 बिट रजिस्टर एक्चुअल में एड्रेस स्टोर कर, प्रोग्राम काउंटर या इंस्ट्रक्शन पॉइंटर भी कहीं कहीं हम कहते हैं अपने माइक्रोप्रोसेसर में। तो इंस्ट्रक्शन पॉइंटर या प्रोग्राम काउंटर जो है वो एक्चुअल में एड्रेस रखता है, और ये एड्रेस किसका होगा, नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन का। मतलब प्रोग्राम चाहे जितना लंबा हो उससे हमको मतलब नहीं है, फर्स्ट इंस्ट्रक्शन के बाद नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन किस लोकेशन पर होगा इसका एड्रेस हमको प्रोग्राम काउंटर से मिलेगा। और प्रोग्राम काउंटर भी एक रजिस्टर है, लेकिन आप देखेंगे कि ये 16 बिट रजिस्टर बनाया गया है। एक्चुअल में program counter, stack pointer, incrementer, decrementer, ये सारे रजिस्टर एड्रेस को स्पेसिफाई करते हैं, इसलिए इनका लेंथ कोई ज़रूरी नहीं है कि डेटा के बराबर होगा। डेटा हमारा माइक्रोप्रोसेसर 8 बिट में प्रोसेस कर रहा था, इसका वर्ड लेंथ था, इस वर्ड लेंथ से बिल्कुल अलग होगा ये। ये आपको यहाँ पर 16 दिखा रहा है, कहीं 20 होगा, कहीं 32 होगा। अकॉर्डिंग टू डिज़ाइन जितने भी मेमोरी एड्रेसिंग कैपेसिटी जो माइक्रो प्रोसेसर का है वो लेंथ बताता है प्रोग्राम काउंटर या स्टैक पॉइंटर। तो स्टैक पॉइंटर या प्रोग्राम काउंटर इंक्रीमेंटर डिक्रीमेंटर, चूंकि ये एड्रेस को बताएगा, क्योंकि नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन हमको कहाँ मिलेगा, किसी न किसी मेमोरी लोकेशन में मिलेगा, तो ये हमेशा एड्रेस को स्पेसिफाई करता है, इसलिए इन, इनका लेंथ और माइक्रोप्रोसेसर का वर्ड लेंथ दोनों अलग-अलग होंगे, दोनों से कोई मतलब नहीं है। ये बताएगा एड्रेसिंग कैपेसिटी, किसी माइक्रो प्रोसेसर के पास कितने मेमोरी लोकेशन को एड्रेस करने की कैपेसिटी है, ये इंडिकेट करता है हमारा प्रोग्राम काउंटर। अब प्रोग्राम काउंटर का कैसे पता चला? After decoding the instruction. Instruction आया, हमने डिकोड किया, डिकोड करने के बाद नेक्स्ट जो भी डेटा का लोकेशन है उसको छोड़ के उसके बाद इंस्ट्रक्शन पर मूव कर गए और उस एड्रेस को यहाँ हमने भेज दिया, ताकि माइक्रोप्रोसेसर के एक साइकिल कंप्लीट होने के बाद नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन के लिए हमको इंस्ट्रक्शन पॉइंटर या प्रोग्राम काउंटर उस लोकेशन पर ले जाए जहां नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन मिलेगा। ये बात समझ में आ गई। और स्वाभाविक है कि प्रोग्राम काउंटर के बाद जो भी एड्रेस आया उसके आधार पर इनको इंक्रीमेंट किया जाएगा एड्रेस बफर को। <coughs> और इस एड्रेस बफर को जब हम यहाँ से अपडेट करेंगे तो एड्रेस देखिए हमारा यहाँ तो हमने कहा कि एड्रेस भी 16 बिट का है, यहाँ एड्रेस बफर देखिए 8 बिट है और 8 बिट हम एड्रेस और डेटा दोनों को कॉम्प्लेक्स, ये जो प्रोविजन है इसको हम लोग बोलते हैं multiplexed address data bus. Multiplex मतलब हमने मिक्स कर रखा है, हम एक कॉमन लिंक की बात करते हैं और एक कॉमन डेटा बस है, और लेकिन उसी डेटा बस का इस्तेमाल हम कभी एड्रेस के लिए करेंगे, कभी डेटा के लिए करेंगे। माइक्रोप्रोसेसर का डिज़ाइन ऐसा बनाया गया है, देखिए 16 बिट एड्रेस है तो 8 बिट हायर बिट हम A eight to A fifteen address only रखे हैं, और ये जो लोअर ऑर्डर एड्रेस है जो A D seven, A D zero से ए डी सेवन है, इसमें एड्रेस भी है। आप यहाँ पर ऐसे लिख सकते हैं कि ये हमारा ए जीरो से ए सेवन है और यहाँ पर हमारा है D zero to D seven. इन दोनों को यहाँ पर मिक्स कर दिए और यहाँ से बाहर निकलने वाला जो हमारा डेटा होगा वो एड्रेस डेटा मल्टीप्लेक्स होगा। लेकिन मल्टीप्लेक्स का मतलब ऐसा नहीं कि एड्रेस को डेटा से हमने मिला दिया। मल्टीप्लेक्स कहने का हमारा मतलब है कि हम कॉमन पाथ से कभी एड्रेस और कभी डेटा की बात करते हैं। हमको जब एड्रेस जनरेट करना होगा तब माइक्रोप्रोसेसर डेटा कम्युनिकेशन को ब्लॉक कर देता है कि जब भी हमको कोई एड्रेस जनरेट करना होगा मेमोरी में जाने के लिए तो हम उस एड्रेस को पहले भेजेंगे, एड्रेस भेज करके मेमोरी के उस लोकेशन को इनेबल करेंगे और उसके बाद रीड या राइट ऑपरेशन की बात होगी। और जब रीड या राइट ऑपरेशन में ही डेटा का मूवमेंट होता है तो माइक्रो प्रोसेसर को ये बात पता है कि एड्रेस और डेटा एक साइमल्टेनियसली नहीं काम, एक साथ काम कर ही नहीं सकते, वो अलग-अलग टाइम में करेंगे। तो यहाँ पर टाइमिंग एंड कंट्रोल सिग्नल बताएगा कि जब एड्रेस जनरेट होगा तो इस बफर को हम एड्रेस के लिए खोल देंगे और जब डेटा की बात होगी तो एड्रेस बफर को लॉक कर देंगे और डेटा लाइन को हम ओपन कर देंगे। इसको हम बोलते हैं मल्टीप्लेक्स एड्रेस डेटा बस। और हर माइक्रो प्रोसेसर मल्टीप्लेक्सिंग का फीचर अपनाया जाता है, कारण कि हमारे पास माइक्रो प्रोसेसर छोटे साइज में बनाना है और माइक्रो प्रोसेसर में हम एक्सटर्नल कनेक्शन के लिए तो पिन बनाते हैं, कनेक्टर पॉइंट बनाना पड़ेगा। तो कनेक्टिंग पॉइंट को जब भी हम डिजाइन करेंगे तो बहुत बड़ा साइज में ना हो, खास करके उस स्थिति में जहां पर हम एक साथ मर्ज कर सकें। तो माइक्रोप्रोसेसर के एड्रेस और डेटा बस यहाँ पर, चूँकि डेटा बस तो हमारा आठ बिट का था, एड्रेस सिक्सटीन बिट का था, तो सिक्सटीन के साथ आठ तो मर्ज कर नहीं सकते। तो हायर बिट को तो हमने ओपन छोड़ दिया, लेकिन लोअर बिट को एड्रेस और डेटा को मल्टीप्लेक्स कर दिया, ताकि एट पिन एट कनेक्शन से ही हमारा एड्रेस और डेटा दोनों का काम हो जाए। माइक्रोप्रोसेसर में डेटा कम्युनिकेशन ट्रांसमिशन भी हो जाए और हमें कोई प्रॉब्लम भी ना हो। तो आप देख सकते हैं कि accumulator, temporary register, flag register, ALU, instruction register, instruction decoder, और डिकोडर के बाद वो आता है timing and control signal. Timing and control signal actual में हम लोग बेसिकली क्या बोलते हैं कि microprocessor is the brain of computer system. लेकिन अगर गौर से देखें, जब हम माइक्रोप्रोसेसर के आर्किटेक्चर को पढ़ते हैं तो हम इस बात को भूल जाते हैं। हमें पता है कि timing and control unit is the brain of microprocessor. Microprocessor का ब्रेन ये लोग नहीं है, ये तो रजिस्टर है, ये एलयू है। और एएलयू और रजिस्टर ब्रेन नहीं हो सकता। ब्रेन तो कंट्रोल यूनिट है, टाइमिंग यूनिट है, जो सिग्नल जनरेट करेगा, ऑपरेशन कंट्रोल सिग्नल जनरेट करेगा, उसके अकॉर्डिंग पूरे माइक्रोप्रोसेसर को कंट्रोल किया जाएगा। तो ये ब्रेन ऑफ सिस्टम है, ब्रेन ऑफ माइक्रो प्रोसेसर है। और timing and control signal, necessary control signal, read operation, write operation, सबसे आसान आप समझ सकते हैं कि read, write operation, place, memory, IO device, IO device का एड्रेस, उन सब के लिए जो भी नेसेसरी कंट्रोल सिग्नल है वो यहीं से जनरेट किया जाएगा। इस माइक्रोप्रोसेसर को काम करने के लिए हमको क्लॉक सिग्नल चाहिए, तो टाइमिंग सिग्नल, टाइमिंग सिग्नल जो है वो एक निश्चित क्लॉक प्रोवाइड करेगा। टाइमर के एडजस्टमेंट की बात होगी तो टाइमिंग और कंट्रोल सिग्नल ही माइक्रोप्रोसेसर को क्लॉक सिग्नल प्रोवाइड करेगा और सारे कंट्रोल सिग्नल जनरेट करेगा, जिससे कि हम माइक्रोप्रोसेसर को ठीक से हैंडल कर सकते हैं। माइक्रोप्रोसेसर हम क्या हैंडल करेंगे, ब्रेन तो कंट्रोल यूनिट है तो कंट्रोल यूनिट करेगा। हम तो सिर्फ अपने प्रोग्राम के थ्रू इंस्ट्रक्शन देते हैं और इस माइक्रोप्रोसेसर को भेज देते हैं। बाकी का काम जैसे हमारा आपका ब्रेन करता है वैसे ये कंट्रोल यूनिट करेगा। और इसके बाद देखिए कुछ ऐसे भी जनरल पर्पस रजिस्टर की बात हम कर रहे हैं, इसको हम बोलते हैं जनरल पर्पस रजिस्टर। इसमें हमने रजिस्टर का नाम भी दे रखा है B C D E H और एल। ये एट जो ब्रैकेट में दिया है ये वर्ड लेंथ है उनका, उनकी कैपेसिटी है एट बिट और दोनों मिला है तो यहाँ सिक्सटीन बिट हो गया। तो ये एट बिट के जनरल पर्पस रजिस्टर हैं जो हर माइक्रो प्रोसेसर में होंगे, और हर माइक्रोप्रोसेसर में बी सी डी ही होंगे ऐसी बात नहीं है, अलग-अलग नाम से रजिस्टर एक्सेस होंगे। और ये जो इंटरनल नेम हम बोल रहे हैं B C D E H L, ये वो रजिस्टर हैं जिनको असेंबली लैंग्वेज प्रोग्राम में हम डायरेक्ट एक्सेस करेंगे। हम अगर डेटा मूव करना है तो रजिस्टर बी की बात करेंगे कि move data into register B, move data into register C, move data into register D, move data into register E, move to register H, move to register L. तो असेंबली लैंग्वेज में जो आप कोडिंग करते हैं एक्चुअल में इस रजिस्टर को बाय नेम एक्सेस करते हैं और एक्यूमुलेटर रजिस्टर ए के नाम से जाना जाएगा, इसलिए हाँ हमने बी से शुरू किया है। तो A B C D E और एच एल, हर माइक्रो प्रोसेसर में ये रजिस्टर का संख्या फिक्स नहीं होता, अलग-अलग होता है। और जब भी माइक्रोप्रोसेसर को इंटरनली आपको समझना हो, आप इस बात का ध्यान रखेंगे कि हर माइक्रोप्रोसेसर में जो रजिस्टर लगे हैं उनका एक स्पेसिफिक नाम है, और जब भी उनको मशीन लेवल पर एक्टिवेट करना हो, ऑपरेट करना हो, उसके लिए असेंबली कोड लिखना हो, हेक्स कोड लिखना हो, तो हम इसी, इस डायरेक्ट रजिस्टर की बात करेंगे। यहाँ पर रजिस्टर का नाम बदल नहीं सकते हम। आप हाई लेवल लैंग्वेज में तो हम तो हाइपोथेटिकल वैल्यू ले लेते हैं कि variable A B X Y Z कुछ भी, लेकिन फाइनली वो ऑपरेट इन्हीं रजिस्टर पर होता है। तो ये जनरल पर्पस रजिस्टर है जो इस माइक्रोप्रोसेसर में छः है, उनका भी word length generally general purpose register को वर्ड लेंथ के इक्विवेलेंट रखा जाता है। जो माइक्रोप्रोसेसर का वर्ड लेंथ है हम कोशिश करेंगे उसी के साथ अटैच्ड हो, लेकिन माइक्रोप्रोसेसर के प्रोग्रामिंग के दौरान हम चाहें तो इनका एक पेयर बना सकते हैं। मतलब इस पूरे रजिस्टर को एट प्लस एट सिक्सटीन बिट की तरह इस्तेमाल किया जा सकता है। ऐसा कुछ नहीं है कि एट बिट है तो एक ही, या ज़रूरत पड़ने पर इनका पेयर हम कर सकते हैं। लेकिन हाँ, पेयर बनाना होगा तो हम हमेशा हॉरिजेंटल की बात करेंगे, बी और डी का पेयर नहीं बनाएंगे क्योंकि एक साथ हमको एक्सेस करने में सुविधा होगी। तो ये जनरल पर्पस रजिस्टर हमारे हर माइक्रो प्रोसेसर में होंगे, उनका वर्ड लेंथ उसके डिज़ाइन के आधार पर डिपेंड करेगा, और ये वर्ड लेंथ जनरली मैच करता है हमारे ए एल यू या एक्यूमुलेटर के वर्ड लेंथ से।
हम प्रयास ऐसा करते हैं हर माइक्रोप्रोसेसर में कि जो वर्ड लेंथ हमारे एएलयू का है, फ्लैग का है, टेम्प्रोरी और रजिस्टर और एक्यूमुलेटर का है, वही हमारे जनरल पर्पस रजिस्टर का भी हो। और ज़रूरत पड़ने पर अगर हम उनको पेयर बना सकें तो अलग बात है, एरे की तरह इस्तेमाल कर सकें तो वो भी अच्छी बात है, लेकिन इससे कम हम नहीं रखते हैं। वर्ड लेंथ कभी भी रजिस्टर का कम नहीं होगा, जो माइक्रोप्रोसेसर का वर्ड लेंथ होगा उसी के साथ अटैच करेंगे। और इस माइक्रोप्रोसेसर में आप ये देखें कि हर माइक्रोप्रोसेसर में ये जो डेटा कम्युनिकेशन का लिंक है ये है पैरेलल, पैरेलल डेटा बस है। और इस डेटा बस को यहाँ सीरियल डेटा भी इन कर सकते हैं। हर माइक्रोप्रोसेसर में डेटा आप चाहें तो सीरियल इनपुट सीरियल आउटपुट की तरह भी बिहेव कर सकते हैं। मतलब हम माइक्रोप्रोसेसर को सीरियल भी एक्सेस कर सकते हैं, पैरेलल भी कर सकते हैं। अगर हाई स्पीड करना है तो जब हम पैरेलल में काम करते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, हम सीरियल भी माइक्रोप्रोसेसर के साथ कम्युनिकेशन बना सकते हैं। आईओ डिवाइस सीरियल डिवाइस से जोड़ करके हम माइक्रोप्रोसेसर के साथ अटैच हो जाते हैं, तो सीरियल और पैरेलल दोनों ही काम करते हैं। और यहाँ पर माइक्रोप्रोसेसर में एक इंटरप्ट कंट्रोल हमने बनाया है। एक्चुअली ये आज के माइक्रोप्रोसेसर में इंटरनल नहीं होता, इंटरप्ट कंट्रोलर बिल्कुल अलग बनाया जाता है। यहाँ पर हमको दिखाने का मकसद ये है कि अगर इस माइक्रोप्रोसेसर में इंटरप्ट कंट्रोलर लगा दिया जाए तो इस इंटरप्ट कंट्रोलर को यूजर या प्रोग्राम के इंटरप्ट से डायरेक्टली एक्सेस कंट्रोल किया जा सकता है। और ये इंटरप्ट कंट्रोलर फाइनली सिग्नल हमको टाइमिंग कंट्रोल सिग्नल को भेजेगा इंटरप्ट हैंडल करने के लिए। हम जानते हैं कि माइक्रोप्रोसेसर जब भी काम करेगा तो उसके पास इंटरप्ट हैंडलिंग कैपेसिटी जरूर होनी चाहिए, क्योंकि माइक्रोप्रोसेसर को आउट ऑफ कंट्रोल हम नहीं छोड़ सकते, माइक्रोप्रोसेसर को तो कंट्रोल करना ही होगा। तो माइक्रोप्रोसेसर को कंट्रोल करने के लिए हमारे पास एक ही विकल्प है कि हम उस माइक्रोप्रोसेसर में इंटरप्ट की बात करें, और इंटरप्ट के लिए बाहर से सिग्नल यूजर के थ्रू आ सकता है, किसी आईओ डिवाइस के थ्रू आ सकता है, कम्युनिकेशन लिंक के थ्रू आ सकता है, और नहीं तो सॉफ्टवेयर भी जनरेट कर सकता है। सॉफ्टवेयर या इंटरनल कंट्रोल सिग्नल भी जनरेट किया जा सकता है, ऑपरेटिंग सिस्टम के कर्नल से भी इंटरप्ट सिग्नल जनरेट किए जा सकते हैं। सॉफ्टवेयर या हार्डवेयर दोनों तरफ के इंटरप्ट होते हैं, और इस इंटरप्ट को हैंडल करना माइक्रो प्रोसेसर के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि माइक्रोप्रोसेसर कोई भी काम कर रहा हो उसकी प्रायोरिटी होती है, और हर इंटरप्ट प्रायोरिटी के आधार पर मास्केबल या नॉन मास्केबल होंगे, उनके आधार पर ये एक्सटर्नल कंट्रोल करने के लिए माइक्रो प्रोसेसर को इंटरनल तो वो प्रोसेस कर रहा है, सीक्वेंशियल वो प्रोग्राम रन करता रहेगा, लेकिन बीच में जब भी हमको ज़रूरत है थ्रू इंटरप्ट हम माइक्रोप्रोसेसर की एक्टिविटी को कंट्रोल कर सकते हैं by the help of interrupt controller. और ये इंटरप्ट कंट्रोलर जनरली अब बाहर लगाए जाते हैं, वो इंटरप्ट कंट्रोलर सीधे सिग्नल टाइमिंग कंट्रोल सिग्नल को भेजेगा कि हमको इंटरप्ट सर्विस की ज़रूरत है, आप इस सर्विस को प्रोवाइड करें। तो इस तरह से अगर हम देखें तो एक माइक्रोप्रोसेसर के अंदर में आपके पास डिफरेंट रजिस्टर होंगे, प्रोग्राम काउंटर या इंस्ट्रक्शन पॉइंटर होगा, स्टैक पॉइंटर होगा, इंक्रीमेंटर डिक्रीमेंटर होगा, एड्रेस डेटा बफर की बात होगी। ये सेपरेट हो सकता है, मल्टीप्लेक्स हो सकता है। मल्टीप्लेक्स मतलब दो तरह के सिग्नल एक ही कॉमन लाइन से पास करेंगे, और नहीं तो सेपरेट है तो अच्छी बात है, सेपरेट भी वो कर सकते हैं। जैसा डिज़ाइन होगा उसके आधार पर मल्टीप्लेक्स भी हो सकता है, सेपरेट भी हो सकता है, कुछ पार्ट सेपरेट हो सकता है, कुछ मल्टीप्लेक्स हो सकता है। यहाँ पर तो वही व्यवस्था है कि एड्रेस 16 बिट में 8 बिट सेपरेट रखा हमने, 8 बिट को डेटा के साथ मल्टीप्लेक्स कर दिया। तो इस तरह का डिज़ाइन प्रेफर किया जाता है और इस तरह से हम पूरे माइक्रोप्रोसेसर के अंदर ब्लॉक बनाए जाते हैं, डिज़ाइन किए जाते हैं और इतना परफेक्ट डिज़ाइन किया जाता है कि according to the instruction received by the program और यूजर ये माइक्रोप्रोसेसर इफिशियंटली काम करता है, हाई स्पीड में काम करता है। जैसा कंट्रोल सिग्नल या क्लॉक जनरेट हम करेंगे उस क्लॉक के आधार पर ये प्रोसेस करेगा। लेकिन माइक्रोप्रोसेसर कुछ भी हो उसमें एक्यूमुलेटर होगा, वैल्यू होगा, फ्लैग होगा, टेम्प्रोरी रजिस्टर होगा, इंस्ट्रक्शन रजिस्टर की बात होगी, इंस्ट्रक्शन डिकोडर होगा, कंट्रोल सिग्नल होगा, temporary register, general purpose register होंगे और स्पेशल जो रजिस्टर है जिसमें स्टैक पॉइंटर, प्रोग्राम काउंटर या इंक्रीमेंटर डिक्रीमेंटर, ये हर माइक्रो प्रोसेसर में होंगे। और एक कॉमन माइक्रो प्रोसेसर की हम बात कर रहे हैं। अब इस माइक्रो प्रोसेसर में भी बहुत सारे बदलाव होंगे, तो ये ब्लॉक हम बद-, बदलते जाएंगे। अब चूंकि हम आगे के लेक्चर में इस बात पर विचार करेंगे कि हमको माइक्रो प्रोसेसर में अगर कुछ और आर्किटेक्चर पैरेलल कॉन्सेप्ट अगर डालना हो तो फिर कैसे करेंगे, उस पर डिस्कशन हम लोग अगले क्लास में करेंगे। आज के लिए इतना ही छोड़ते हैं, वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते हुए तो इसको समाप्त करते हैं। आप इसको समझने की कोशिश करेंगे और इसमें और बाकी अगर कोई दिक्कत होगा तो आप लोग मैसेज देंगे, क्वेरी करेंगे, उसका जवाब हम देंगे। आज के लिए thank you.